आज हम बना रहे हैं ये mango icecream, जो दिखने में तो बहुत ज़्यादा सुंदर है, बट खाने में उससे भी ज़्यादा स्वादिष्ट और हेल्दी है, क्योंकि हम इसे बनाएंगे बिना मिल्क पाउडर, मिल्कमेड और बिना शुगर के, तब भी ये बनेगी एकदम सॉफ्ट और टेस्टी। और हम यहाँ पर ले रहे हैं एक लीटर फुल क्रीम मिल्क। हमें एकदम गाढ़ा वाला दूध लेना है। हम यहाँ icecream बनाने में मिल्क पाउडर, मिल्कमेड या फिर शुगर किसी भी चीज़ का यूज़ नहीं करेंगे। हम बिल्कुल पूरी तरह से हेल्दी icecream बना करके तैयार करेंगे। हमने फुल क्रीम मिल्क लिया है एक लीटर, उसे बॉईल करके हम करीबन हाफ कर लेंगे। हमें अच्छा गाढ़ा कर लेना है दूध को, और उसके बाद हम इसको क्रीमी क्रीमी टेक्सचर करने के लिए इसमें सिर्फ डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर, जिसको हमने पहले ठंडे दूध के अंदर मिक्स कर लिया है। कॉर्नफ्लोर या कस्टर्ड आप हमेशा ठंडे दूध में मिक्स कीजिए, नहीं तो इसमें लम्प्स हो जाते हैं। हम कॉर्नफ्लोर इसलिए यूज करते हैं क्योंकि इसमें कोई भी फ्लेवर नहीं होता है और कस्टर्ड पाउडर के अंदर थोड़ा सा फ्लेवर होता है वेनिला एसेंस का, इसलिए हम इसमें नहीं डाल रहे हैं क्योंकि हम नेचुरल फ्लेवर mango का यूज करेंगे। कॉर्नफ्लोर धीरे धीरे इसमें डाल देंगे उबलते हुए दूध के अंदर और फिर इसको जल्दी जल्दी मिक्स करेंगे ताकि ये एकदम गाढ़ा सा हो जाए, बिल्कुल गाढ़ा गाढ़ा क्रीमी सा टेक्सचर हो जाएगा इसका। बच्चों को भी डेजर्ट्स खाने की क्रेविंग्स होती हैं। हम बिल्कुल नेचुरल चीजों से ये icecream बना रहे हैं, आप ये जरूर ट्राई कीजिए। अब इसे आंच से उतार के हम ठंडा करने के लिए रख देंगे। पूरी तरह से ये जब ठंडा हो जाए तब इसको किसी भी नॉर्मल से बर्तन में रख के हम डीप फ्रीजर में तीन से चार घंटे रख देंगे ताकि एक सॉफ्ट सी icecream जैसा ये जम जाए। यहाँ पर हमने लिए हैं दो अल्फांजो आम। अल्फांजो में मिठास बहुत अच्छी होती है, फ्लेवर भी बढ़िया होता है। इसको हमने छील लिया है और हमने एक आम के ऐसे बारीक बारीक छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं और एक आम के हम इस तरह से लंबी लंबी फांक कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा उसमें से थोड़ा बहुत mango निकलेगा उसको हम ऐसे ही रफली कट कर लेंगे ताकि उसका हम पल्प बना सकें। तीन तरह से हम यहाँ पर आम को तैयार कर रहे हैं। देखिए, icecream को अट्रैक्टिव बनाने के लिए आप अपनी तरफ से कोई भी क्रिएशन कर सकते हैं ताकि बच्चों को देखने में भी बहुत सुंदर लगे और खाने में भी उनको इंटरेस्टिंग लगे। करीबन दो बड़े चम्मच हमको mango का पल्प चाहिए। आम से एक बहुत बढ़िया फ्लेवर भी आएगा icecream में और एक अच्छी सी मिठास भी आएगी। अब और मीठी करने के लिए icecream हम यहाँ पर डाल रहे हैं खजूर। मैंने ली है सूखी वाली खजूर, जिसे छुहारा भी कहते हैं। आपके पास गीली खजूर यानी पिंड खजूर हो तो आप उसका यूज कीजिए, लेकिन मेरे पास अभी ये छुहारा है। मैंने इसको गर्म पानी में करीबन पाँच से सात मिनट उबाल लिया है अच्छे से और ठंडा भी कर लिया है। देखिए एकदम सॉफ्ट हो गए हैं ये छुहारे, बिल्कुल खजूर की तरह। अब इनके सारे सीड्स और ऊपर की कैप हम निकाल के अलग कर देंगे। देखिए मैंने कम से कम बीस पच्चीस छुहारे लिए हैं यहाँ पे, लेकिन हमें करीबन दस पंद्रह छुहारे की मिठास ही काफ़ी icecream में। बाकी मैं यहाँ पर छुहारे का पेस्ट बचा के रखूंगी। छुहारा देखिए दरदरा सा हो गया है, लेकिन हम इसमें जब तक दूध नहीं डालेंगे ये पेस्ट बनके नहीं तैयार होगा, इसलिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक कप फुल क्रीम मिल्क। आप चाहें तो जो आपने दूध गाढ़ा किया है आप उसको भी ठंडा करके इसमें डाल सकते हैं, या फिर तीन चार चम्मच मलाई के साथ भी इसे पीस सकते हैं।
मैंने इसको पीस करके एकदम पेस्ट बना लिया है। अब इसको हम अलग रख देते हैं। अब मिक्सर जार में हम डालेंगे हमारी वो जमी हुई icecream. जो दूध हमने गाढ़ा करके बॉईल किया था, जिसके अंदर कॉर्नफ्लोर डाला था, वो दूध हमने उसी तपेले के अंदर डाल के फ्रीजर में रख दिया था तीन चार घंटे, जो एक सॉफ्ट सी icecream बन गई है। बस वही हम करछी से करके इसमें डाल देंगे और हम यहाँ पर डाल रहे हैं क्रीमी क्रीमी टेक्सचर के लिए और एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट icecream के लिए करीबन 200 ग्राम मलाई, जो कि तीन बड़े चम्मच के बराबर है। आप चाहें तो मलाई की क्वांटिटी थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं। हम यहाँ पर बाजार की क्रीम नहीं डाल रहे हैं, बल्कि घर की जमी हुई ताज़ी मलाई डाल रहे हैं। इससे icecream बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट सॉफ्ट और क्रीमी क्रीमी बनेगी। अब हम मिठास के लिए डाल रहे हैं हमारा छुआरा पिसा हुआ, ये भी हमने करीबन आधा डाल दिया है। इसके अंदर 20-25 मैंने खजूर ली थी, तो करीबन 15 खजूर के करीब मैंने ये डाला है। और यहाँ पर जो हमने mango पल्प बना के रखा था वो भी हम इसमें डाल रहे हैं। देखिए mango पल्प और खजूर का पेस्ट, इन दोनों से icecream बहुत ही बढ़िया मिठास वाली हो जाएगी। अब एक चीज़ का और ध्यान देना है कि जब हम मिक्सर चलाएंगे तो हम स्विच को ऑन ऑफ नहीं करेंगे, बल्कि नीचे व्हिप करने का जो बटन है उसके द्वारा हम मिक्सर चलाएंगे ताकि icecream फिटाएगी, वो पीसेगी नहीं, इसलिए वो सॉफ्ट रहेगी। जो कॉर्नफ्लोर वाला दूध हमने गाढ़ा किया था उसको जो हमने तीन चार घंटे फ्रिज में जमा के रखा और फिर इस मिक्सर में डालेंगे और इसको फेंटेंगे तो ये icecream बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी और उसके बाद हम फाइनली icecream को जमाएंगे। हमने थोड़ा चॉप किया हुआ ड्राई फ्रूट भी इसमें डाला है और जो mango के छोटे-छोटे पीसेस काट के रखे थे वो भी इसमें मिक्स किए हैं ताकि icecream में बहुत अच्छा क्रंच सा आए। हमने icecream में मिठास mango पल्प और खजूर से दी है, जो कि दोनों ही बहुत हेल्दी चीज़ें हैं। खजूर में भी बहुत ज़्यादा कैल्शियम और आयरन की मात्रा होती है। आयरन से हमारे बॉडी में हीमोग्लोबिन भी बहुत अच्छा रहता है, इसलिए बच्चों को ये हेल्दी सी icecream बना के दीजिए। बच्चे इसे शौक से खाएंगे और हेल्दी भी रहेंगे छुट्टियों में, ताकि अगले साल फिर वो पूरी एनर्जी के साथ नई क्लास में पढ़ सकें। icecream जमाने वाले पॉट के अंदर ये पूरा मिक्सचर डालने के बाद हम mango की स्लाइसेस से इसको डेकोरेट करेंगे और उसके ऊपर फिर से हम ड्राई फ्रूट की स्लाइसेस भी थोड़ी डालेंगे ताकि बच्चों को देखने में भी ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लगे और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट ही है। इसको कवर करके फिर हम फ्रीज़र में करीबन छः से सात घंटे के लिए जमने के लिए रख देंगे। इससे पहले भी हमने हमारी चैनल में बच्चों के लिए केक और डेजर्ट्स की काफ़ी रेसिपीज़ दी हैं। हम उनके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, वो भी आप देखिए और बच्चों को छुट्टियों में ज़रूर बना के दीजिए। यहाँ पर अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और हमारी चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन प्रेस करके ऑल बटन अगर आप एक्टिवेट कर लेंगे तो इस नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। छः सात घंटे डीप फ्रीजर में रखने के बाद जब ये icecream अच्छे से जम जाए तो नाइफ से इसकी किनारियां थोड़ी सी लूज कर लीजिए उसके बाद इसको अनमोल्ड कर लीजिए। देखिए कितनी अच्छी icecream बन करके तैयार है। कट करके बच्चों को खिलाइए, हेल्दी icecream है बिल्कुल ये। जल्दी ही मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई हेल्दी और टेस्टी रेसिपी के साथ। Thank you.